हेलो दोस्तों, welcome back. मैं हूं आपकी दोस्त poonam। आज फिर आपके सामने लेकर एक और समस्या का सॉल्यूशन कि आखिर आप अपने बच्चों की राइटिंग जो है उसे किस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं, कैसे अपने बच्चे की राइटिंग को सुधार सकते हैं। अगर आपका बच्चा लिखने में प्रॉब्लम क्रिएट करता है तो उस प्रॉब्लम को कैसे आप ओवरकम कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आप मेरी फैमिली का पार्ट नहीं बने हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब बटन नहीं दबाया है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि फटाफट मेरे चैनल का नीचे जो रेड आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे आप प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए, जिससे कि मेरी सारी लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियोस आप तक डायरेक्ट फटाफट पहुँच सकें। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं कि किस तरीके से हम अपने बच्चे की handwriting प्रॉब्लम को ओवरकम कर सकते हैं, सुधार सकते हैं, उसे इम्प्रूव कर सकते हैं। तो देखिए, पहले तो आप इस चीज़ को निश्चित कर लीजिए कि ये एक दिन का काम नहीं है। अगर आप अपने बच्चे की handwriting इंप्रूव करना चाहते हैं तो ऐसा आप बिल्कुल मत सोचिए कि एक दिन में जादू की छड़ी आप घुमाएंगे और आपका बच्चा जो है वो बहुत अच्छा जो है वो लिखना शुरू कर देगा। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आपको इसके लिए रखना होगा बहुत सारा धैर्य, सब्र, पेशेंस, क्योंकि जब भी आपका बच्चा छोटा है, स्टार्टिंग से ही आप उसे हैबिट डालिए कि वो अच्छा लिखे और आराम आराम से लिखे। अगर स्टार्टिंग से ही, बचपन से ही आप बच्चे को ये आदत डाल देंगे कि उसे जो है वो आराम से लिखना है, क्योंकि अगर आप आराम दिखाएंगे, आप पेशेंसफुली उसे ये कहेंगे कि आपको बहुत अच्छे से पेंसिल को होल्ड करना है, पेंसिल अगर ठीक से बच्चे ने होल्ड नहीं करी तो दिस इज़ वेरी ऑब्वियस कि आपके बच्चे की राइटिंग जो है वो ठीक नहीं आएगी। तो पहली टिप आप यही ध्यान रखें कि आपका बच्चा जो है वो पेंसिल को बहुत अच्छे तरीके से होल्ड करना सीखे। यही प्रैक्टिस करें, चाहे वो कितना भी धीरे लिख रहा है आपका बच्चा स्टार्टिंग में, बट आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि कॉपी जो है उसकी पोजीशन बिल्कुल सही हो, प्लस पेंसिल जो उसने होल्ड करी है उसकी पोजीशन जो है वो बिल्कुल सही है। पेंसिल के ऊपर आप उसे टोक सकते हैं, पर इसके अलावा आप उसे लिखने के ऊपर बिल्कुल ना टोकें कि जल्दी लिखो, फास्ट लिखो, जल्दी जल्दी लिखना सीखो, क्योंकि अगर आपने स्टार्टिंग से ही उसे जल्दी जल्दी लिखने की आदत डाली तो जो उसकी ग्रिप है पेंसिल पर वो रफ हैंडेड होनी शुरू हो जाएगी। तो उसे टाइम दें। दूसरी बात, अब बच्चे के दिमाग में स्टार्टिंग से, बचपन से ये ना घुसाएं कि आपको बहुत सुंदर लिखना है, आपको अच्छी राइटिंग सीखनी है। ये वर्ड्स उसकी समझ में नहीं आएंगे।
उसे मतलब ही नहीं है कि सुंदर राइटिंग लिख के या गंदी राइटिंग लिख के मुझे करना क्या है। तो आप सिर्फ उसे लिखना सिखाएं कि अच्छा ये वाला वर्ड जो आपने बहुत अच्छा बनाया, बट अगर ऐसा बना देते तो और बड़ा सुंदर लगता, देखने में बहुत अच्छा लगता। आप उसे बिल्कुल ना कहें कि इतना गंदा बनाया, इरेज कर दे। मतलब आ, मैंने जनरली देखा है कि वन ऑफ my friend जो ये करती है, जिसे मैंने अपनी आंखों के सामने देखा इस चीज़ को करते हुए कि उसकी बिटिया ने होमवर्क किया, एक लाइन लिखी, वर्ड सही नहीं बनाया, उसे गुस्सा आया, उसने सब इरेज कर दिए कि ये बेकार बनाए, दोबारा लिखो। कितना बर्डन हो गया उस बच्चे के लिए जिसने जैसे तैसे करके एक लाइन पूरी कंप्लीट की थी और इतनी बेरहम मम्मी उसकी कि उसने सब मिटा दिया वापस, फिर से उसके सामने वो सारा का सारा होमवर्क जो है वो ऐसा का ऐसा ही है। नहीं, ऐसा नहीं है, बेरहम तो नहीं, बट इस तरीके की चीज़ें जो हैं बच्चों को फिर से वो बर्डन उतना ही कर देते हैं कि जैसे तैसे होमवर्क मैं कंप्लीट करने ही वाला था या वाली थी, सारा होमवर्क सब ख़राब कर दिया। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि आप जब बच्चे को होमवर्क कराने बैठे, स्पेशली राइटिंग छोटे बच्चों को, तो आप उसके साथ बैठें। दो तरीके इसके मैं आपको बताऊंगी। आप उसके साथ बैठे, बच्चे ने एक वर्ड लिखा, दो लिखा, बीच में होता है कि कोई वर्ड बच्चा अच्छा नहीं बनाता, लेट it be, उसे छोड़ दीजिए, अभी टोकिए भी मत कि आपने गलत बनाया। आप अच्छा ये वाला अच्छा बनाया था, उससे ऊपर वाला जो उसने अच्छा बनाया उसे दिखाइए कि ये आपने बहुत अच्छा बनाया, ये वाला इसकी तरह बनाना, ये थोड़ा सा आपने टेढ़ा कर दिया पर चलो कोई बात नहीं, ये वाला अब इसकी तरह बनाना। इस तरीके से मुश्किल से चार या पांच ऐसे वर्ड्स रह जाते हैं जो बच्चा जो है वो गलत बना देता है। तो अब आप इरेज कर सकते हैं, पर वो चारों पांचों फिर से एक बार मत करिए, क्योंकि ये चीज़ मैंने खुद अपने बेटे के ऊपर भी अप्लाई करके देखी है कि अगर वो भी चार पांच मैंने एक साथ इरेज कर दिए, फिर उसे लगता है कि फिर बढ़ गए सारे वर्ड्स। तो बेटर है आप वन वर्ड इरेज करिए, अब आप इसे करेक्ट करो, वन वर्ड इरेज करिए, इसे करेक्ट, और बस ये बता दीजिए कि अब ये और बचे हैं, आप इन्हें और करेक्ट कर लोगे, होमवर्क कंप्लीट। एक ही कॉपी में बहुत सारा काम, राइटिंग वर्क बच्चे को ना कराएं, वो भी बच्चे के लिए बर्डन हो जाता है। उसे लगना चाहिए कि उसने बहुत सारी चीज़ें की हैं आज, बहुत सारा होमवर्क किया है, बहुत सारा राइटिंग वर्क किया है, पर थोड़ा थोड़ा करके दें कि अरे वाह, आज आपने फोर कॉपीज़ में होमवर्क किया है, फाइव कॉपीज़ में आपने होमवर्क किया। चाहे आप उसे जी लिखना सिखा रहे हैं तो सिर्फ टू लाइंस जी की दीजिए, सिर्फ टू लाइंस पे डॉट रखिए, उसे जी लिखने के लिए दीजिए कि देखिए पूरा पेज नहीं करना आपको, सिर्फ टू लाइंस करनी है। फिर आप दूसरी कॉपी ले लीजिए, आप हिंदी में से छोटा आ बड़ा वटेवर, मतलब जो भी जिस एज ग्रुप का आपका बच्चा है, आप उसे थोड़ा थोड़ा करने के लिए दें, अलग अलग कॉपीज़ में दें। मतलब आप माइंड गेम खेल रहे हैं उसके साथ, आप उसे लिखवा बहुत कुछ रहे हैं, बट उसके लिए ये रहता है कि ये चीज़ ख़त्म हो गई, अब नेक्स्ट एप्रिसिएशन के बाद दें, पहले उसकी तारीफ़ करें फिर उसे लिखने के लिए दें। साथ ही साथ एक ट्रिक ये भी आप अपना सकते हैं कि जब आप अपने बच्चे को लिखने के लिए दें, उसके साथ आप खुद भी लिखने बैठ जाइए कि अच्छा देखो मम्मा भी लिखती है, आप भी लिखिए। जब आप उसके साथ लिखेंगे तो बच्चा जो है वो आपको कॉपी करते हैं। तो आपसे बताइए, देखो मैंने कितना गंदा बनाया है, आप मुझसे अच्छा बना सकते हो, समझ गए। अब ये ना कहें कि मैंने इतना सुंदर बनाया, देखो मैं कितना अच्छा बना सकती हूँ, तुम ऐसा क्यों नहीं लिख सकते हो। नो, कि मुझसे इतना अच्छा नहीं बना, आप मुझसे भी अच्छा लिख सकते हो। जानते हैं आपका बच्चा आपसे अच्छा नहीं लिख पाएगा, बट आप उसे जज करें कि अरे वाह वेरी गुड, आपने बनाने की कोशिश की, बहुत अच्छा बना दिया आपने, मुझसे अच्छा बना दिया, चलो अब मैं ये लिखती हूँ, अब आप मुझे मुझसे अच्छा ये वाला बना के दिखाइए। तो ये प्रैक्टिस जब हम रेगुलरली बच्चे के साथ करते हैं, उससे भी बच्चे की जो handwriting है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाती है। प्लस जैसे मैंने अभी आपको कहा कि आपको रखने हैं पेशेंस, बच्चे पे हाथ ना उठाएं, बच्चे को डांटे ना उस वक्त, जिस वक्त स्पेशली बच्चा जो है वो राइटिंग वर्क कर रहा है, क्योंकि छोटे बच्चे जो होते हैं स्पेशली जो किंडरगार्टन के बच्चे होते हैं, उनके लिए ओरली सही है, फ़न सही है, मस्ती सही है, बट जहाँ लिखने की बात आती है वहाँ बच्चा ज़रूर प्रॉब्लम क्रिएट करता है, यानी वहाँ बच्चा परेशान हो जाता है, क्योंकि लिखने का मतलब होता है एक जगह बैठना, पेंसिल को पकड़ना, तो उनके लिए मतलब मेरा बेटा जो तीन साल का है वो कहता है बहुत बोरिंग काम है। तो इट मीन्स कि उन्हें भी ये चीज़ बोरिंग लगती है कि एक जगह बैठ के आप उनसे लिखवा रहे हैं, तो उसके लिए आप हर रोज़ कुछ नए तरीके अपनाएं, कुछ नई ट्रिक्स अपनाएं। अब आप उसकी कॉपीज़ लेके अगर बैठेंगे रोज़ उसके सामने लिखने के लिए, तो दिस इज़ वेरी ऑब्वियस कि आपका बच्चा जो है वो ज़रूर लिखने के लिए ड्रामे करेगा। तो आप अलग अलग चीज़ों पे उसे लिखने, आप उसे मार्कर दे दें, बोर्ड दे दें, छोटा सा स्लेट दे दें, एक बार स्लेट पे लिखवा लें, एक बार बोर्ड पे लिखवा लें। न्यूज़पेपर होता है, आप न्यूज़पेपर पर उसे राइटिंग प्रैक्टिस करा सकते हैं। न्यूज़पेपर के छोटे आ, बड़े आ, ये सर्कल्स, इन वर्ड्स को आप उसे सर्कल करवाइए, सर्कल बनाना सीखेगा। कहीं पर आप उसे रेक्टेंगल बनवाइए, यानी वो लाइंस को ड्रॉ करना सीखेगा नीटली, क्योंकि सारा खेल राइटिंग में लाइंस का है। तो अगर वो इन्हें अच्छे से ड्रॉ करना सीखेगा तो उसका कुल मिला के जो पेंसिल ग्रिप है वो इम्प्रूव होगी, जिससे उसकी राइटिंग भी इम्प्रूव होगी। तो इस तरीके की ट्रिक्स अगर आप अपने बच्चे के साथ अप्लाई करते हैं तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपका बच्चा जो है बहुत अच्छे से लिखना सीख जाएगा। तो अगर वाकई में आपको मेरी ये वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरी वीडियोस को आप लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़रूरतमंदों के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much for coming to my channel. मैं हूँ आपकी दोस्त poonam।